आज मैं बना रही हूँ एक अटरली डिलीशियस chole ki chat. छोला और फ्रूट्स के साथ में ये जो चाट बनती है ना, बड़ी ही स्वादिष्ट होती है। इसको आप जब चाहे तब खा सकते हैं। ये पूरी हेल्दी भी होती है और फीलिंग भी। इस डिलीशियस चाट को बनाना बहुत इजी होता है। केवल कुछ तैयारी हमें पहले करके रखनी पड़ती हो, जैसे सब्जियां वगैरह हम काट के रख लेते हैं। और ये चिकपी है मेरे पास में, जो मैंने पहले से बॉईल करके इसको हल्के से नमक के साथ रख लिया था। तो सब्जियां हमारी सब कटी हुई रहती है तो हमें बनाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, और जब हमें खाना होता है तब हम बना लेते हैं। और बहुत ही बहुत ही यम्मी और टेस्टी ये डिश बन करके आती है। चार चम्मच मैंने लिए हैं बॉइल्ड चिकपी के, जो कि दो व्यक्तियों के लिए काफ़ी है। एक टमाटर है जिसे मैंने रफली चॉप करके रखा था। एक ककड़ी या खीरा भी आप जिसे कह सकते हैं वो भी कटी हुई है, इसको भी डाल देते हैं। अब है मेरे पास में एक बोल में अनार के दाने छिले हुए, उसको भी हम मिक्स कर देंगे। केला है एक कटा हुआ और साथ में ही है एक एप्पल कटी हुई। केला और एप्पल को काटते वक्त मैंने उनमें थोड़ा सा नमक लगा दिया था, ताकि जब हम इसकी प्रिपरेशन करें तो हमारे ये फ्रूट्स लाल ना हो। एक फ्रेशली चॉप्ड जो कोकोनट होता है वो मेरे पास में एक छोटी कटोरी था, उसको मैंने डाल दिया। अब साथ में डाला मैंने नमक और ढेर सारा चाट मसाला। चाट मसाले का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आने वाला है, तो मैंने इसको यूज किया है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप काला नमक का प्रयोग कर सकते हैं। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा है जिसको मैंने हाथों से मसल करके डाला है, और साथ में है दरदरी कुटी हुई आधी टीस्पून गोल मिर्च या काली मिर्च। दे देते हैं एक मिक्स। और कितना टेम्पटिंग सा लग रहा है ना ये, पर अभी हमें इसे और टेम्पटिंग बनाना है और स्वादिष्ट। तो क्या है ये? ये हमारे पास में है इमली गुड़ की चटनी, जिसका स्वाद इसमें बहुत अच्छा आएगा, और ये थोड़ी सी धनिए पत्ती की चटनी है। ये दोनों चीज़ें हमारी डल गई है। मिक्स दे देंगे हम इसको। और देखने में ये कितनी सुंदर लग रही है ना, खाने का मन हो रहा है। पर अभी हम धनिया पत्ती को क्यों भूल जाते हैं, उसका टेस्ट तो और भी ज़्यादा बढ़िया आने वाला है इसमें, तो उसका भी हमने यूज कर लिया। क्वांटिटी आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हाँ, फ्रूट्स में अगर आपको ये नहीं डालना हो, कोई और फ्रूट्स यूज करना हो तो वो भी कर सकते हैं। बस हमारी चाट रेडी है। अब इसको हम सर्व करेंगे। तो चाट में हमें भाई कुछ पपड़ियों की तो ज़रूरत होती ही है, तो मैंने डाली है चार पपड़ियों को तोड़ करके। ये मेरी बेक्ड पपड़ी है, फ्राइड नहीं है। आपके पास फ्राइड हो तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। डाल देते हैं हमारी चाट को ऊपर से इसके अंदर, और आगे की तैयारी शुरू करते हैं। देखने में ही इतना टेम्पटिंग और स्वादिष्ट सा लग रहा है कि मुंह में पानी आ जाए। अब चाट है तो दही को कैसे भूल सकते हैं। छाना हुआ दही है जिसको मैंने एक मलमल के कपड़े से छान के रखा था, वो यूज किया। ऊपर से डाल देते हैं थोड़ी सी ग्रीन चटनी और साथ में डालेंगे थोड़ी सी इमली और गुड़ की भी चटनी, जो कि इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाएगी। और अब हम क्या डालेंगे, ये इसके क्रंच देने के लिए हम थोड़े से यूज कर रहे हैं, ये हमारे रोस्टेड वाले चिकपीज़ है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप पीनट्स का भी यूज कर सकते हैं। हमें क्रंच चाहिए, किसी से भी मिले। थोड़ा सा धनिया पत्ती और डाल देते हैं और थोड़े से मसाले और यूज करेंगे, आप अपनी पसंद के अनुसार। थोड़ी सी सेव भी डाल देते हैं। तो हमारी टेस्टी और यम्मी सी चाट ये जो बन करके तैयार हुई है, देखने में तो स्वादिष्ट है ही और खाने में भी लाजवाब। बस थोड़ा सा चाट मसाला और डाल दिया। और यहाँ पर अगर हम चाहें तो थोड़े से अनार के दाने और दही का प्रयोग और कर सकते हैं। तो बस फटाफट से बन गई हमारी ये टेस्टी चाट, जिसको देख के खाने का मन किसको नहीं होगा। फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। वीडियो को हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।